Hey guys, welcome back to my channel. आज के वीडियो में मैं आप लोगों के लिए बना रही हूँ एक क्रॉस हेड बैंड। इसके लिए मैंने यूज़ किया है कलरफुल सा कॉटन फैब्रिक। यहाँ पर 47 बाय 16 सेंटीमीटर की मेजरमेंट्स के मैंने दो पीसेस यहाँ पर कट करके रखे हुए हैं। उसके बाद मैंने तीसरा पोर्शन जो कट किया है वो इस तरह से एक पट्टी है 24 बाय 7 सेंटीमीटर की। यहाँ देखिए इस पीस को मिडल से हम फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद इसको आयरन कर देंगे। आयरन करने के बाद एक साइड से इसे स्टिच कर देंगे। इसी तरह जो बड़ी पट्टियाँ हैं उनके साथ भी हम करेंगे। बीच से फोल्ड करके हम इसे एक साइड से स्टिच कर देंगे। हाफ इंच का मार्जिन देकर हम इन तीनों पट्टियों को स्टिच कर लेंगे और स्टिच करने के बाद इन पट्टियों को एक एक करके हम इस तरह से पलट लेंगे। पलट लेने के बाद जो सिलाई है उसको हम बैक साइड में रखेंगे और उसके बाद इन तीनों पट्टियों पे हम आयन कर लेंगे। यहाँ पर देखिए जो छोटी वाली पट्टी है उसके अंदर मैंने इंसर्ट की है इलास्टिक को। इस तरह से इलास्टिक हम इंसर्ट कर लेंगे और जो दोनों एंड हैं वहाँ पर हम इसे जो इलास्टिक का एंड है इसको सिक्योर कर देंगे एक पिन के साथ। इसी तरह दूसरी साइड पर भी हम पिन लगा के जो इलास्टिक का सिरा है उसे सिक्योर कर देंगे। इसके बाद जो हमारी बड़ी वाली पट्टियाँ हैं इनको हम सबसे पहले बीच से फोल्ड करेंगे। यहाँ पर देखिए एक पट्टी को मैंने फोल्ड कर दिया है और दूसरी पट्टी जो है उसको पहली पट्टी के अंदर से इस तरह से क्रॉस लेते हुए मैंने इसे भी फोल्ड कर दिया। दोनों एंड को पकड़कर हम इस तरह से इसे स्ट्रेच कर देंगे। स्ट्रेच करने के बाद ये जो एक पट्टी है इसके दोनों सिरे हैं, एंड है, इनको एक साथ मिला के जो हमने इलास्टिक यहाँ पर इंसर्ट की थी उसको हम इस तरह से रख देंगे और रखने के बाद इसे पिन से सिक्योर कर देंगे। इसे हमें स्टिच कर लेना है। इसी तरह से दूसरे एंड पे भी हमें इसे अटैच कर देना है। ये दोनों सिरों को पकड़कर यहाँ पर इसको इस तरह से क्रॉस करते हुए अटैच कर देना है। अटैच कर देने के बाद यहाँ पर देखिए मैंने इसे स्टिच कर दिया। स्टिच करने के बाद इस तरह से हम इसे पुल करेंगे इलास्टिक को अंदर के साइड, तो जो सिलाई है वो अंदर के साइड चली जाएगी। यहाँ इस साइड भी देखिए जो सिलाई है वो इस तरह पुल करने के बाद अंदर के साइड चली जाएगी। तो हमारा हेडबैंड बन के तैयार है। यहाँ पर बैक साइड में इस तरह इलास्टिक है और फ्रंट साइड में इस तरह से नॉट का लुक देता है ये। इसको हम cross hair band भी बोलते हैं। ये आपको कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। Do like, share and subscribe to my channel.